नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineClasses में। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं लेकर आया हूं आपके लिए General Knowledge के 10 मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस। तो दोस्तों इस वीडियो में जो भी क्वेश्चंस हैं एकदम अच्छे और सेलेक्टेड लेवल के हैं और आपके एग्जाम्स के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस साबित होंगे। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहे। तो चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर वन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, भारत में सशस्त्र बलों का सर्वोच्च सेनापति कौन है? ऑप्शन हैं आपके, ऑप्शन ए स्टाफ का संयुक्त अध्यक्ष, ऑप्शन बी सेना स्टाफ का मुखिया, ऑप्शन सी भारत का प्रधानमंत्री, ऑप्शन डी भारत का राष्ट्रपति। तो क्वेश्चन नंबर वन का सही आंसर है ऑप्शन डी भारत का राष्ट्रपति। जी हाँ दोस्तों, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया भारत के सशस्त्र बलों का सर्वोच्च सेनापति होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारा क्वेश्चन नंबर टू, ब्यास नदी के उद्गम स्थान का नाम क्या है? ऑप्शंस हैं आपके, option A Parvati, option B Gaja, option C Beas Kund and option D होगा आपका इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर टू का सही आंसर है option C Beas Kund. Question number three है, भारत का राष्ट्रीय गान किसने लिखा है? ऑप्शन हैं आपके रविंद्रनाथ टैगोर ने, ऑप्शन बी बीजी वर्गीस ने, ऑप्शन सी अरविंद अड़िगा ने एंड ऑप्शन डी है आपका बंकिम चंद्र चटर्जी ने। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का सही आंसर होगा आपका option A Rabindranath Tagore. Next question की तरफ चलने से पहले मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूं दोस्तों। कल मैंने अपने चैनल पर एक पोस्ट डाली थी जिसमें मैंने आप सो आप लोगों को बताया था कि कल मैं अपने चैनल पर दोस्तों इंडियन आर्मी के रिटन एग्जाम का जीडी और ट्रेड्समैन का ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर लेके आने वाला हूं। ठीक है, वो मैंने क्यों डाला था उसका कारण ये था कि दोस्तों मैं जो ये वीडियो बनाता हूं इसमें सिंपल सिंपल क्वेश्चंस होते हैं। तो काफ़ी सारे व्यूअर्स के कमेंट्स आ रहे थे बहुत दिनों से कि सर ये तो बहुत सिंपल क्वेश्चंस है, ये किस एग्जाम्स में आएंगे। तो वो एग्जाम दोस्तों ये ये जो क्वेश्चंस हैं वो किस एग्जाम में आएंगे, इसीलिए मैंने आपके लिए जीडी और ट्रेड्समैन का दोस्तों जो है वो आपके लिए ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर अरेंज किया है। तो अगर आप भी चाहते हैं ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर को देखना तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि दोस्तों वो ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर मेरे पास में आ चुके हैं और मैं आज या फिर कल उस पर एक अच्छी सी वीडियो बनाकर आपको अपलोड कर दूंगा, जिसमें आपको बताऊंगा कि ये जो क्वेश्चंस पेपर हैं, ये जो क्वेश्चंस मैं अपने वीडियोज़ में डालता हूँ, ये एकदम से दोस्तों डिफेंस के जो एग्जाम्स होते हैं चाहे वो जीडी सही, क्लर्क सही, टेक्निकल सही, मतलब डिफेंस के कितने भी कांस्टेबल टाइप के जो भी एग्जाम्स हैं उसमें दोस्तों क्या है, ये क्वेश्चंस इसी टाइप के आते हैं। तो इसीलिए मैं अपनी वीडियोस में सिंपल सिंपल क्वेश्चंस डालता हूँ जो कि आपके एग्जाम्स के लिए ही केवल मैं डालता हूँ, ठीक है। तो इसमें केवल फालतू क्वेश्चन कुछ नहीं होगा, जो आपके एग्जाम में क्वेश्चंस आते हैं वही क्वेश्चंस आप मेरी वीडियो में देखते हैं। तो चलिए, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और आप वो पेपर के लिए देखना चाहते हैं कि जीडी में कैसा पेपर आता है, ट्रेड्समैन में कैसा पेपर आता है, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और केवल जीडी और ट्रेड्समैन का ही नहीं, मैं दोस्तों आर्मी के जितने भी पेपर हैं, वो एयरफोर्स के जितने भी पेपर हैं, नेवी के, उसके बाद में दोस्तों जो एसएससी के थ्रू जो एसएससी जीडी की भर्ती होती है उसमें हर ट्रेड का पेपर आपके लिए लाकर दिखाऊंगा, बिल्कुल ओरिजिनल पेपर, ठीक है। तो दोस्तों चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर, भारत में पुर्तगालीन संस्कृति कहाँ पाई जाती है? ऑप्शन हैं आपके, ऑप्शन ए कन्नूर में, ऑप्शन बी कोच्चि में, ऑप्शन डी है दोस्तों गोवा में, एंड ऑप्शन डी होगा आपका इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर फोर का सही आंसर होगा option C Goa. Question number five है, निम्नलिखित में से भारत के साथ किस देश की अंतर्राष्ट्रीय सीमा नहीं है? तो ऑप्शन हैं आपके, option A Sri Lanka, option B Bangladesh, option C Myanmar and option D है आपका इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का सही आंसर होगा ऑप्शन ए श्रीलंका, क्योंकि दोस्तों श्रीलंका से क्या है, भारत की अंतर्राष्ट्रीय सीमा नहीं लगती है, क्योंकि श्रीलंका एक ऐसा देश है जो चारों तरफ से समुद्र से घिरा हुआ है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आप इस वीडियो की पीडीएफ फाइल को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारे Telegram channel ShivaOnlineClasses से जुड़ सकते हैं, जिसमें दोस्तों आपके लिए मेरे चैनल पर जो भी वीडियो अपलोड की जाती है उसकी पीडीएफ आपके लिए मिल जाएगी। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स, कांगड़ा के शासक जयचंद को किस मुगल बादशाह ने कैद कर लिया था? ऑप्शन हैं आपके, option A Akbar, option B Aurangabad, option C Jahangir and option D है आपका शाहजहां। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही आंसर होगा option A Akbar. Next question है हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन, मुगल सम्राट अकबर ने जागीर के रूप में कांगड़ा किसे प्रदान किया था? तो दोस्तों जो जयचंद थे उनके लिए अकबर ने कैद कर लिया था, उसके बाद में अकबर ने जो का, कांगड़ा की जो जागीर थी उसको किसके लिए दिया था, ठीक है। तो ऑप्शन है आपके टोडरमल को, ऑप्शन बी मान सिंह को, ऑप्शन बी भगवान दास को एंड ऑप्शन डी बीरबल को। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का सही आंसर है ऑप्शन डी बीरबल के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर एट, हिमाचल के किस राजा को औरंगाबाद ने छत्रपति का खिताब दिया था?
ऑप्शन हैं आपके option A Padam Singh, option B Sumer Chand, option C Kehari and option D इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ, ये जो टैपिंग मिस्टेक की वजह से औरंगाबाद हो गया है, यहाँ पर ये औरंगजेब है, ठीक है, औरंगजेब आपको पढ़ना है यहाँ पे। तो क्वेश्चन नंबर एट का सही आंसर होगा option C Kehari Singh. Next question है हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन, मुगल साम्राज्य के विघटन के बाद किस शासक ने अपने राज्य का विस्तार किया? ऑप्शंस हैं Raja Ghamandchand, option B Raja Roopchand, option C Raja Bidhichand and option D होगा आपका महाराज रणजीत सिंह। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का सही आंसर होगा ऑप्शन ए राजा घमंडचंद। और आज का दोस्तों लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दस, कार्यालय में मरने वाले पहले मुख्यमंत्री कौन थे? ऑप्शन हैं आपके option A C N Annadurai, option B Shri Krishna Singh, option B C Govind Ballabh Pant and option D है इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर टेन का सही आंसर है सी एन अन्नादुरई। तो दोस्तों ये थे हमारे आज के दस क्वेश्चंस। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए दोस्तों कल फिर मिलेंगे अभी एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।